Excelsior News देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी ओर से यानी कि रितेश गुप्ता की ओर से प्यार भरा नमस्कार। दर्शकों, Jammu Kashmir की बात करें तो Jammu Kashmir हमेशा से सुर्खियों में रहा है। जी हां, Jammu Kashmir को स्पेशल स्टेटस मिलने से लेकर स्पेशल स्टेटस छीनने तक Jammu Kashmir बर्निंग इशू रहा है। Jammu Kashmir की पर्टिकुलर बात करें तो Jammu Kashmir को स्पेशल स्टेटस दिया गया था महाराजा हरि सिंह के समय से, और बीजेपी गवर्नमेंट ने Jammu Kashmir से उसका स्पेशल स्टेटस यानी कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस से यहाँ से हटाने के बाद उसका स्पेशल स्टेटस खत्म कर दिया। Jammu Kashmir जो एक राज्य हुआ करता था उसको Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश में तब्दील कर दिया। अपोजिशन पार्टीज की बात करें तो अपोजिशन पार्टीज लगातार से ये मांग कर रही हैं कि Jammu Kashmir में पुनः स्टेटहुड बहाल किया जाए। लगातार इसकी आवाज़ उठ रही है। पी डी पी की बात करें, नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें या फिर अन्य रीजनल पार्टीज की बात करें, हर कोई जो है ये मांग कर रहा है कि Jammu Kashmir को पुनः स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए। दर्शकों, Jammu Kashmir की रीजनल पार्टीज के अलावा कल ओपोजिशन की उन्नीस बड़ी पार्टीज के नेताओं ने एक बैठक की, जिसकी अध्यक्षता सोनिया गांधी ने की। वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से पुनः ये आवाज़ उठाई गई कि Jammu Kashmir में स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए, Jammu Kashmir को पुनः स्टेट में तब्दील किया जाए, पुनः यहाँ पर स्टेट रिस्टोर की जाए और साथ ही साथ में Jammu Kashmir में चुनाव यहाँ पर करवाए जाएं। जी हाँ, वर्चुअल मीटिंग जो है सोनिया गांधी द्वारा की गई और इस मीटिंग में कई दिग्गज नेता उन्नीस बड़े दल से जो संबंधित हैं वो इस मीटिंग का हिस्सा थे, जिसमें Jammu Kashmir के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती वो भी शामिल थी। आपको बता दें कि शरद यादव, ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे के अलावा कई दिग्गज नेता जो थे इस बैठक में शामिल हुए और जिन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट दी है कि Jammu Kashmir में चुनाव होने चाहिए, Jammu Kashmir को पुनः स्टेटहुड का दर्जा यहां पर मिलना चाहिए और यहां पर जो पॉलिटिकल प्रिजनर है उनको रिहा कर देना चाहिए। दर्शकों, इस बैठक में स्टेटहुड को रिस्टोर करने की बात तो जरूर की गई है, लेकिन जो स्पेशल स्टेटस था यहां पर तीन सौ सत्तर या पैंतीस ए का उल्लेख कहीं पर भी नहीं किया गया, यानी कि स्पेशल स्टेटस के बारे में कोई भी चर्चा नहीं की गई, लेकिन Jammu Kashmir को पुनः स्टेट बनाने के लिए जो है वो जोर दिया गया। हालांकि केंद्र सरकार की बात करें तो केंद्र सरकार कई बार इस ओर इशारा कर चुकी है कि Jammu Kashmir को टेम्पररी तौर पर जो है यूनियन टेरिटरी बनाया गया और पुनः Jammu Kashmir को स्टेटहुड में तब्दील किया जाएगा, लेकिन उचित समय आने पर। हालांकि केंद्र सरकार ने टाइम फ्रेमिंग की कोई बात नहीं की है कि ये उचित समय कब आएगा। उनके अकॉर्डिंगली उचित समय कल भी आ सकता है, दस साल के बाद भी आ सकता है, सत्तर साल के बाद भी आ सकता है, क्योंकि टाइम जो है उन्होंने वो मेंशन नहीं किया। हालांकि केंद्र सरकार इस ओर इशारा जरूर करती आई है कि इसको यानी कि Jammu Kashmir को स्टेटहुड में जरूर लाया जाएगा, लेकिन टाइम फ्रेम की तरफ उन्होंने कभी भी क्लैरिटी नहीं की है। तो इसका अंदाजा ये भी लगाया जा सकता है कि स्टेटहुड कल मिल सकती है, पांच साल बाद मिल सकती है, दस साल बाद मिल सकती है, सत्तर साल बाद मिल सकती है, क्योंकि टाइमिंग का जो है केंद्र सरकार जिक्र नहीं कर रही है। वहीं ओपोजिशन पार्टीज की बात करें, जिसकी अध्यक्षता सोनिया गांधी ने की है, उन्होंने Jammu Kashmir को पुनः स्टेटहुड का दर्जा देने के लिए, यहां पर चुनाव कराने के लिए और Jammu Kashmir कैडर की तरफ भी इशारा किया कि Jammu Kashmir का कैडर जो है Jammu Kashmir को वापस लौटाया जाए, जो गृह मंत्रालय ने फरवरी में Jammu Kashmir से छीन लिया था, Jammu Kashmir से समाप्त हो गया था और Jammu Kashmir का कैडर ए जी एम यू टी में शामिल कर दिया था। दर्शकों, उन्नीस दलों के नेताओं द्वारा एक ज्वाइंट स्टेटमेंट भी दी गई है, जिसमें इस ओर इशारा किया गया है कि बीस से तीस सितंबर के बीच में पूरे देश में विरोध प्रदर्शन किए जाएंगे। ये विरोध प्रदर्शन हड़ताल का रूप भी ले सकते हैं और कोविड प्रोटोकॉल को मद्देनजर रखते हुए ये कदम उठाए जाएंगे। वहीं वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने सभी पॉलिटिकल पार्टीज जो ओपोजिशन में रोल प्ले कर रही हैं उनसे अपील की है कि वो एकजुट हो जाएं और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा के चुनाव में भाजपा को मात देने में एक अहम भूमिका निभाएं। दर्शकों, जहां सोनिया गांधी ने वर्चुअल मीटिंग की है, वहीं अगर हम अपने रीजनल पार्टीज की बात करें या फिर people alliance for Gupkar declaration की बात करें तो वो भी चौबीस अगस्त को एक बैठक करने जा रहा है, जिसमें पुनः इन मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। अपनी रीजनल पार्टीज के साथ, अपने गुपकार पार्टनर के साथ चर्चा की जाएगी कि किस तरह Jammu Kashmir को स्टेटहुड का दर्जा दिलाया जाए, किस तरह से यहाँ पर वर्किंग की जाए और किस तरह से यहाँ पर जो चुनाव हैं उस पर जोर दिया जाए, किस तरह से चुनाव यहाँ पर करवाए जाए। हालांकि केंद्र सरकार की बात करें तो केंद्र सरकार ने इस ओर इशारा जरूर किया कि चुनाव होंगे, लेकिन डिलिमिटेशन का प्रोसेस जब समाप्त हो जाएगा उसके बाद Jammu Kashmir में विधानसभा के चुनाव होंगे। और उन्नीस पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं की बात करें जो सोनिया गांधी की अध्यक्षता में जिन्होंने वर्चुअल मीटिंग की है, उसका मुद्दा स्पष्ट है कि वो Jammu Kashmir को स्टेटहुड का दर्जा दिलाना चाहते हैं, यहाँ पर शांतिपूर्वक और निष्पक्ष चुनाव करवाना चाहते हैं। जो Jammu Kashmir के साथ जातियां हुई हैं, Jammu Kashmir के साथ इनजस्टिस हुआ है और खासकर जो दो सालों में यानी कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस से हटने के बाद जो Jammu Kashmir में यहाँ पर तस्वीर सामने आई है, उस पर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के साथ साथ अपनी ज़मीन को मजबूत करने के लिए विपक्षी दलों को स्ट्रांग किया जा रहा है और सभी विपक्षी पार्टियां एक साथ होकर भाजपा को मात देने की तैयारी कर रही हैं। Jammu Kashmir की रीजनल पार्टीज की बात करें या फिर या फिर हर छोटी से बड़ी विपक्षी पार्टी की बात करें, हर कोई एकजुट होना चाहता है और दो हज़ार चौबीस के चुनावों में भाजपा को मात देकर Jammu Kashmir की जो हालात बदले हैं उस पर वोट बैंक की राजनीति कर अपनी कुर्सी, अपनी जगह मजबूत करना चाहता है। Jammu Kashmir हमेशा से बर्निंग इशू है और हर पॉलिटिकल पार्टी इसका फायदा उठाती आई है। जी हाँ, उन्नीस ओपोजिशन पार्टीज सबकी एक ही मांग है, जिसमें Jammu Kashmir की रीजनल पार्टीज भी शामिल हैं, Jammu Kashmir को पुनः स्टेटहुड का दर्जा वापस दिया जाए। जी हाँ दर्शकों, आप देखते रहें Excelsior News और इसी के साथ मुझे यानी रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे, नमस्कार।